Hello dear students, you are welcome to my YouTube channel Rashid Anjum sir junior foundation. बेटा आज तुम पढ़ने वाले हो class 7th के NCERT का integers, और ये जो integers का जो है ना वो सेकंड लेक्चर है। इससे पहले मैंने एक लेक्चर को पढ़ाया हुआ है, तो तुम उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, पहले देख लो, देन इसको देखोगे तो तुम्हें बहुत अच्छे से समझ में आएगा। चलो आज का जो टॉपिक है वो हम integers को नंबर लाइंस पे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे उन उसको देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम हेडिंग लगा देते हैं कि representation of integers, representation, representation of integers, integers on number line, ठीक है, on number line. Number line पे हम लोग कैसे integers को रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। थोड़ा सा इसको लाइन को अच्छे से लिख लेते हैं, ऑन नंबर लाइन, ठीक है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है ना, कुछ चीजों को यहाँ पे ध्यान देना है, और वो ध्यान क्या देना है कि, अ, कैसे हम, सबसे पहले तो तुम्हें integers पता है कि integers होता क्या है, निगेटिव भी होते हैं, पॉजिटिव भी होते हैं, और वो ज़ीरो भी होता है। ये सब का सब चीज़ तुमको पता है, पहले से पता है। चलो हम एक लाइन ले लेते हैं बेटा, और वो लाइन एग्जैक्टली थोड़ा सा पतला करके ले लेते हैं, और किस कलर से ले लूँ बताओ, बताओ कौन से कलर से लूँ, यूँ ले लो, ये वाला कलर ले लेते हैं, ठीक है। और चलो हम ड्रॉ करते हैं। ओ शिट, ये तो लाइन सेगमेंट हो गया सर, आपको तो लाइन लेना चाहिए था। चलिए लाइन ले लेते हैं बेटा, ये वाला ले लेते हैं। अब हम इसको ड्रॉ कर लेते हैं। ये लो हमारा एक लाइन हो गया, कितने सेंटीमीटर का है, हाँ रहने दो, लगभग सेवनटीन सेंटीमीटर का है। हमने एक लाइन ले लिया और इस लाइन को क्या किया ना बेटा, हमने पकड़ कर करके पहले इसको इधर ले आया, बीच में सेंटर में ले आया। अब लाइन लेने के बाद में हम इस पे नंबर लाइन integers को रिप्रेजेंट करेंगे। अब integers को रिप्रेजेंट करने के लिए तुम्हें एक बात का ध्यान ये देना है कि integers के सबसे बीच में बेटा क्या होता है, जीरो होता है, तो यहाँ पे जीरो लिख लेना है, और इक्वल डिस्टेंस पे इस तरीके से कट लगाना है हमें, ठीक है, राइट साइड में भी एंड लेफ्ट साइड में भी। देखो अब लेफ्ट साइड में हम कट लगा रहे हैं और ये इक्वल डिस्टेंस पे होना चाहिए। हाँ आप कॉपी पे कर रहे हैं तो अंदाज से ही सही, लेकिन इक्वल डिस्टेंस पे रखना। Integers राइट साइड में पॉजिटिव integers होते हैं, इसीलिए इसके सामने one two three four five six seven, ठीक है। और लेफ्ट साइड में निगेटिव integers होते हैं, तो यहाँ हो जाएगा minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, ठीक है। यानी एक ऐसा लाइन जिसपे नंबर को रिप्रेजेंट करेंगे वो नंबर लाइन कहलाएगा। और ये देखो नंबर्स में भी कौन से नंबर्स हैं बेटा, तो ये integers हैं, और इसी integers को हमने नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर दिया।
अब देखो तुमसे क्वेश्चन ये किया जाएगा कि हमें 12 को 12 को रिप्रेजेंट करना है। बेटा यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि 12 को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना है। देन तुम क्या करने वाले हो यहाँ पे, देन तुम्हें क्या करना है ना कि एक यहाँ पे हम थोड़ा सा इसका कलर डिफरेंट ले लेते हैं। सपोज दैट कि मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर ही ले लिया, चलो ठीक है, और ब्लैक कलर का इस तरीके से ले लिया बेटा, और चाहे आप जितना लंबा चाहो उतना लंबा ले सकते हो, दैट डजेंट मैटर, ठीक है। अब क्या करना है ना कि ये 12 रिप्रेजेंट करना है, तो 12 को रिप्रेजेंट करने के लिए आप क्या करोगे कि इतनी लंबी लाइन 12 लिखोगे तो तुम तुम्हारे कॉपी से ही बाहर चली जाएगी। तो आपको उतनी बड़ी लाइन नहीं लेनी है, बस छोटी सी लाइन लेनी है और सभी डिजिट्स सभी integers नहीं लिखने हैं। यहाँ पे क्या करना है ना कि बेटा एक यहाँ पे थ्री डॉट थ्री कट करनी है, थ्री कट कर लिया, बीच में बेटा आपने ट्वेल्व लिख लिया, ट्वेल्व के एक बाद कौन आता है, थर्टीन आता है, और एक पहले कौन आता है, इलेवन आता है। बस इतना सा ड्रॉ कर देना है और यहाँ पे एरो लगा देना है और एरो लगा के कहना है कि sir this is the twelve, ये ट्वेल्व हो गया। तो बेटा आ गया ना तुमको ट्वेल्व रिप्रेजेंट करना। अब उतनी बड़ी लाइन वो समझ जाएगा, एरो का मतलब ही होता है कि थर्टीन के आगे बढ़ता चला जाएगा और इस वाले लेफ्ट एरो का मतलब है कि लेफ्ट साइड में ये इलेवन के पीछे चलता हुआ चला जाएगा। तो आपको पूरे नंबर्स पूरे integers लिखने की जरूरत नहीं है। अच्छा चलो ट्वेल्व के बाद में और नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं, नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। अब एक क्वेश्चन है हमारा कि माइनस नाइन रिप्रेजेंट करना है बेटा, अब निगेटिव integers को रिप्रेजेंट करना है और निगेटिव integers को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। चलो सपोज दैट कि हमने ये एक लाइन ले लिया और इस लाइन पे हमें क्या करना है ना कि अब इक्वल डिस्टेंस पे थ्री कट लगाने हैं। लो भैया हमने थ्री कट लगा लिया, लगभग अंदाज से लगा लिया, ठीक है। अब माइनस नाइन करना है ना, तो जिसको करना है उसको बेटा बीच में आप लिख लो, माइनस नाइन लिख लो। अच्छा माइनस नाइन के जस्ट एक पहले क्या होता है, तो माइनस टेन होता है, याद करो इधर बढ़ते जाओगे minus ten, minus eleven, minus twelve. अच्छा जस्ट एक आगे क्या हो जाता है बेटा, तो माइनस एट हो जाता है। आपको क्या करना है कि बस ये एरो डालना है और बता देना है कि sir this is the minus nine. अच्छा तुम क्या कर सकते हो, एक तुम्हारे मन में सवाल चल रहा होगा कि सर एक और आगे हम लिख सकते हैं क्या? यस यू कैन राइट, यहाँ पे आप माइनस सेवन भी लिख सकते हो, एक पीछे भी लिख सकते हो, कोई मैटर नहीं। और अगर कोई तीन पे ही छोड़ दे तब भी कोई दिक्कत नहीं, तो माइनस नाइन भी रिप्रेजेंट करना आ गया। चलो किसी ने ऐसा एक क्वेश्चन और दे दिया, वो क्वेश्चन ये दे दिया कि 157 रिप्रेजेंट करना। अब 157 को रिप्रेजेंट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो देखो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, बहुत ज्यादा कुछ करने की यहाँ पे जरूरत नहीं है, तुम बहुत आसानी से कर लोगे, टेंशन ना लो। 157 है ना, तो सिंपल सा है कि तुम्हें तीन से चार कट लगाने हैं और कोशिश ये करो कि बस ज्यादा तीन ही तीन ही कट लगाओ इक्वल इक्वल डिस्टेंस पे, ठीक है, लगा लिए। अब बीच में आप 157 लिख दो और उसके आगे क्या होता है बेटा, एक 158 होता और उसके पीछे क्या होता 156 होता, ऐसे लिख दो और 157 को यहाँ पे इंडिकेट कर दो कि sir this is the 157।
हो गया, क्लियर है? यानी कि रिप्रेजेंट करना तुम्हें आ गया किसी भी नंबर लाइन को पे integers को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। अच्छा एक और क्वेश्चन लेते हैं, निगेटिव वाला ले लेते हैं, ठीक है। निगेटिव वाले में बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन रहती है। सपोज दैट कि मुझे यहाँ पे दे दिया माइनस सिक्सटी सेवन को रिप्रेजेंट करना है, और किस पे रिप्रेजेंट करना है, तो नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना है। तो नंबर लाइन पे चलो हम लोग रिप्रेजेंट करना शुरू करते हैं। ये लो भैया, हमने एक नंबर लाइन को ड्रॉ कर लिया। नंबर लाइन को ड्रॉ कर कर करके हमने थ्री टू फोर कट्स, ठीक है, चलो तुम्हारे हिसाब से हम फोर कट्स लगा लिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम क्या है ना कि माइनस सिक्सटी सेवन को कहीं एक जगह लिखो, यहाँ पे देखो माइनस सिक्सटी सेवन बेटा आपने लिख लिया, थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं, अच्छा लगेगा, ठीक है। तो हम कौन सा ब्लू कलर ले लेते हैं। यहाँ पे हमने क्या किया कि माइनस सिक्सटी सेवन लिख लिया। माइनस सिक्सटी सेवन के एक पहले बताओ क्या होगा, तो माइनस सिक्सटी एट होगा, उसको लिख लोगे। एक बाद में क्या होगा, तो माइनस सिक्सटी सिक्स रहा होगा, उसके और बाद में क्या रहा होगा, तो माइनस सिक्सटी फाइव रहा होगा। तो एग्जैक्टली इस तरीके से आपको ड्रॉ कर देना है, minus sixty five, sixty six, sixty seven, sixty eight और सिक्सटी सेवन ड्रॉ करना था ना, तो सिक्सटी सेवन की जगह हम लोग एरो दिखा देंगे, हो जाएगा ये माइनस सिक्सटी सिक्स, ठीक है। तो चलो बढ़िया है, अब तुम integers को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना सीख चुके हो, कोई भी integer को तुम रिप्रेजेंट कर सकते हो। अब क्या करते हैं ना कि अगला नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ते हैं, और वो जो टॉपिक है वो एग्जैक्टली कंपैरिजन करना है integers का। कंपैरिजन ऑफ, देखो हम लिख देते हैं कंपैरिजन। अब Comparision Of Integers, integers का कंपैरिजन करना है। अब कंपैरिजन का मतलब समझोगे यहाँ पे किन चीजों का कंपैरिजन करना है, ऐसे बेटा लगा लोगे अपना अंडरलाइन दे लोगे ताकि हेडिंग अच्छा लगेगा। अब कंपैरिजन करना है तो बहुत सारी चीजों में कंपैरिजन किया जा सकता है, जैसे कि तुम रियल लाइफ में सोच सकते हो कि आपके फ्रेंड और आप में कौन टॉलर है, कौन शॉर्टर है, कौन ज्यादा लंबा है, कौन कम लंबा है, ये कंपैरिजन हो गया। आपके फ्रेंड और आप में कंपैरिजन इस तरीके से भी कर सकते हो कि किसके पास साइकिल है और किसके पास साइकिल नहीं है, यानी कि आपने यहाँ पे साइकिल से कंपैरिजन कर लिया। आप ये भी कंपैरिजन कर सकते हो कि कौन गोरा है कौन सांवला है, ठीक है, ये सभी के सभी कंपैरिजन हो सकते हैं, ठीक है। तो अपने फ्रेंड से कर रहे हो तो बेटा तुम्हारा सबसे बेस्ट फ्रेंड कौन है, कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताना, मैं देखूंगा तुम्हारे फ्रेंड्स का नाम। अच्छा चलो, अब ये तो हो गया कंपैरिजन रियल लाइफ में, बट यहाँ पे integers में क्या देखेंगे, integers में देखेंगे कि कौन ग्रेटेस्ट है और कौन स्मॉलेस्ट है, या कौन ग्रेटर है कौन स्मॉलर है, ठीक है। यहाँ पे ग्रेटर और स्मॉलर का कंपैरिजन होगा, गोरा काला का यहाँ पे नहीं होगा, कौन रेड पेन से लिखा हुआ है, कौन व्हाइट पेन से लिखा हुआ है, कौन ब्लैक पेन से लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये सब कंपैरिजन नहीं, यहाँ पे ग्रेटर और स्मॉलर का कंपैरिजन करना है। तो उसमें हम कुछ थ्योरी आपको बता देते हैं। सबसे पहले जो पॉजिटिव integers होंगे वो ऑलवेज निगेटिव integers से बड़े होंगे, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात क्या है कि जो पॉजिटिव integers होंगे वो ऑलवेज जीरो से बड़े होंगे।
अच्छा, निगेटिव integers के बारे में बताओ, माइनस वाले तो हमेशा जीरो से छोटे होंगे। तो ये तीन कॉन्सेप्ट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अच्छा, इसका साइन, इस साइन का मतलब समझते हो? इस साइन को हम लोग बेटा क्या कहते हैं, तो इस साइन का मतलब है greater than, greater, greater than, ठीक है। अच्छा, इस साइन का मतलब क्या है, स्मॉलर देन, स्मॉलर देन मतलब कि उससे छोटा, इसके पहले जो लिखा जाएगा वो छोटा होगा, ठीक है। अच्छा, इसका, इसका मीनिंग क्या है, तो इसका मीनिंग है इक्वल टू। ये लो भैया, आपने इतनी सारी चीजें इन सारे साइंस के बारे में भी जान गए, तो इस बात को बेटा बहुत अच्छे से अपने दिमाग में बैठा लो। तुम्हें हमेशा इसको याद रखना है। कैसे याद रखना है इन चीजों को, तो यहाँ पे समझोगे। यहाँ पे हमने क्या किया ना, इसको ड्रॉ कर दिया, इसको आप हमेशा याद रखेंगे। अच्छा चलो, अब हम क्या करते हैं कि कुछ एग्जाम्पल देते हैं, उस एग्जाम्पल के बेसिस पे तुम्हें बताना है कि कौन से यहाँ पे ग्रेटर है और कौन सा यहाँ पे स्मॉलर है। तो चलो एक क्वेश्चन हमने दे दिया बेटा कि सेवन और माइनस सेवन में बताना है कि कौन ग्रेटर है कौन स्मॉलर है। तो यस सर, ये तो निगेटिव है और ये पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव वाला निगेटिव से ग्रेटर होगा। बहुत बढ़िया। अच्छा चलो एक दूसरा क्वेश्चन देते हैं। सपोज दैट कि मैंने यहाँ पे थ्री दे दिया और एक यहाँ पे माइनस फिफ्टीन दे दिया, ठीक है, माइनस फिफ्टीन दे दिया, तब भी तुम कहोगे सर पॉजिटिव वाला निगेटिव से तो बड़ा होगा, तो चलो सेम टू सेम हो गया। अब थोड़ा सा क्वेश्चन में ट्विस्ट लाते हैं बेटा, ठीक है। अब उस तरीके का क्वेश्चन नहीं, थोड़ा सा हम ऐसा दे देते हैं कि एक यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे फाइव है। लो भैया अब दोनों पॉजिटिव है। अब पॉजिटिव में, आ, अब पॉजिटिव में तुम्हें बताना है कि दोनों पॉजिटिव में कौन बड़ा होगा और कौन छोटा होगा। तो इसके लिए क्या करना है ना, इसके लिए चलो हम थोड़ा सा पीछे चलते हैं। पीछे किसी पेज पे देखूं किस पेज पे है, आ, जो आपका नंबर लाइन था ना बेटा, उस नंबर लाइन को लेकर करके हम आते हैं। चलो छोड़ो हटाओ, नहीं दिख रहा है। हाँ देखो मैंने क्या किया ना कि integers को ले आया जो नंबर लाइंस पे थे। अब यहाँ पे तुम्हें एक बात ये ध्यान रखना है कि ये आप इस डायरेक्शन में जैसे जैसे बढ़ते जाओगे वो integer बड़ा होता हुआ चला जाएगा। जैसे कि वन से बड़ा टू होगा, टू से बड़ा थ्री, थ्री से बड़ा फोर, फोर से बड़ा फाइव, फाइव से बड़ा सिक्स, ठीक है। और जैसे जैसे बैक जाओगे ना वो क्या है ना कि छोटा होता जाएगा। माइनस वन से छोटा माइनस टू, माइनस टू से छोटा माइनस थ्री, यानी माइनस में जो जितना बड़ा रहेगा ना वो उससे छोटा हो जाएगा। जैसे कि माइनस सिक्स और माइनस थ्री में कौन छोटा, तो माइनस सिक्स छोटा, क्योंकि वो और ज्यादा पीछे है। जो जितना आगे वो उतना ज्यादा बड़ा, जो जितना पीछे वो उतना ज्यादा छोटा। तो यहाँ पे देखो थ्री और फाइव में कौन होगा बड़ा, तो थ्री के बाद फाइव आता है। देन तुम यहाँ पे कह सकते हो कि थ्री और फाइव में सर फाइव बड़ा होगा, ठीक है। अब हम एक और क्वेश्चन ले लेते हैं। क्वेश्चन जैसे कि ले लिया मैंने बेटा माइनस थ्री और माइनस फोर ले लिया। अब इसमें तुम्हें बताना है कि इसमें कौन ग्रेटर है। तो तुम कहोगे निगेटिव में जो जितना बड़ा होता है वो उतना ही छोटा होता है, दैट मीन्स के माइनस थ्री बड़ा हो जाएगा, माइनस फोर छोटा हो जाएगा, तो minus three is greater than minus four. Exactly समझ में आ रहा है।
अच्छा 18 मैंने ले लिया और 18 के बाद हमने 16 ले लिया बेटा, तो इसमें तो तुम बता सकते हो कि 18 और 16 में दोनों पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव में जो बड़ा सो वही बड़ा रहेगा, एग्जैक्टली ये हो जाएगा। क्लियर हो रहा है? तो हमने यहाँ पे तुम्हें बताया कि कौन ग्रेटर होगा और कौन स्मॉलर होगा। तो इसी पे बेस्ड तुम्हारे बुक में कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं और वो ट्राई करने के लिए दिया हुआ है, तो ट्राई these try these पे है। तो चलो हम लेकर के चलते हैं। एग्जैक्टली ये वाला जो है इसी को हमें सॉल्व करना है, ट्राई these. तो हम इसको लेकर करके बोर्ड पे चलते हैं फटाफट से, ठीक है। तो चलो हम इसको क्रॉप कर लिए। चलो अब आपको क्या करना है ना कि उसको सॉल्व करना है, तो सॉल्व करने के लिए आपके बोर्ड पे ये क्वेश्चन होना जरूरी है। हम एक नया सा पेज ले लेते हैं। हाँ, ओ शिट, वो तो हुआ ही नहीं बेटा, कॉपी कॉपी नहीं हुआ। एक मिनट एक मिनट रुक जाओ, मैं कॉपी कर लेता हूँ उसको, ठीक है। कॉपी मैं फिर से अगेन सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट कर करके मैंने कॉपी करना उसको भूल गया था। देखो यहाँ से कॉपी हो गया एंड then चलते हैं अपने यहाँ पे और यहाँ पे हम लोग पेस्ट कर लेते हैं। अब देखो हो गया। अब तुम्हें यहाँ पे जो जो क्वेश्चन कह रहा है उस क्वेश्चन का तुम्हें रिप्लाई करना है और रिप्लाई कर कर करके बताना है कि क्या होगा नहीं होगा। अब जैसे देखो एक नंबर लाइन रिप्रेजेंटिंग integers, ये नंबर लाइन जो है ना integers यहाँ पे रिप्रेजेंट हो रहा है, यानी एच फॉर कोई integers है एग्जैक्टली यहाँ एच फॉर कोई integers है, ध्यान में रखना, ये integer है, ये integer है, ये integer है, ये सबका सब integer दिया हुआ है। अब तुम्हें यहाँ पे बताना है कि minus three and minus two are marked by E and F. ये देखो ई जो है वो माइनस थ्री है और एफ माइनस टू है, ठीक है। तो अब तुम्हें ये बताना है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कि which integer are marked by B, B पे कौन सा integer होगा बेटा, यहाँ पे बी पे कौन सा integer होगा and D H J M O, इतना थोड़ा बताना है। तो तुम क्या करो ना, माइनस थ्री के पहले क्या हो जाएगा, माइनस फोर होगा, फिर यहाँ पे माइनस फाइव होगा, माइनस सिक्स होगा, माइनस सेवन होगा। आगे बढ़ोगे तो बेटा माइनस वन होगा, जीरो, फिर one two three four five six seven exactly. अब यहाँ पे तुम बताओगे कि बी के लिए जो है ना वो बी के लिए माइनस सिक्स है बेटा, बी के लिए माइनस सिक्स है, बी किसके बराबर है, माइनस सिक्स के बराबर है। बी के बाद डी बताना है मुझे, डी डी किसके बराबर है, तो D D D D D exactly minus four के इक्वल है, माइनस फोर के इक्वल है। अब बाकी अब तुम्हें करना है, मैंने बता दिया ना, अब तुम्हें करना है। अब देखो अब यहाँ पे उसी में एक और क्वेश्चन दिया हुआ है कि arrange seven minus five four zero, देखो seven minus five four zero और माइनस फोर। बेटा मैं यहाँ से लिख रहा हूँ, यहाँ से ये जो क्वेश्चन दिए हुए हैं इसको मैं जस्ट लिख रहा हूँ। तो देखो इसको क्या करना है ना यहाँ पे कि असेंडिंग ऑर्डर में इसको रिप्रेजेंट करना है। यहाँ पे देखो असेंडिंग ऑर्डर दिया हुआ है और mark on a number line to check your answer, और नंबर लाइन भी बनाना है और हमें आंसर भी चेक करना है। तो अब यहाँ पे देखो कि सबसे पहले सबसे छोटा लिखना है, तो हम क्या करेंगे, जीरो लिख लेंगे। जीरो के राइट साइड में पॉजिटिव लिखेंगे, तो पॉजिटिव में कौन कौन सा है बेटा, एक सेवन है और एक फोर है, ठीक है। तो पहले तो फोर होगा, उसके बाद सेवन होगा। एग्जैक्टली समझ में आ रहा है। अच्छा, अब जीरो के पहले निगेटिव लिखेंगे लेफ्ट साइड में, तो निगेटिव में देखो यहाँ पे एक माइनस फोर है और एक माइनस फाइव है, तो पहले माइनस फोर आता है एंड then minus five आता है। तो इस तरीके से कर कर करके आपने ये क्या किया, आपने इसको असेंडिंग ऑर्डर में बदल दिया। ये हो गया असेंडिंग ऑर्डर। और इसको चेक करना है, कैसे चेक करना है, नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर करके चेक करना है। नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर करके कैसे चेक करोगे, तो एग्जैक्टली यहाँ पर से कोई भी ले लो, यहाँ पर तुम इसको मैं ले लेता हूँ, ठीक है। इसमें आप चेक कर लोगे, इसको लेकर के मैं वहां पे चलता हूँ, देन तुम्हारी बात और ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। वहीं पे लेकर के इसको चलते हैं, चलो ठीक है। अब हम इसको लेकर कर करके अपने फाइनल डेस्टिनेशन पे पहुंचते हैं। एग्जैक्टली इस पे बताना है ना, ठीक है। चलो हम यहाँ पे चले हैं। अब देखो यहाँ पे क्या है ना कि जैसे हम उसको पेस्ट किए, देन ये आप देख लेना यहाँ पे, एक मिनट रुक जाओ बच्चों, एक मिनट एक minute, yes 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 yes. अब हम इसको लेकर कर करके नीचे की तरफ चले आते हैं। ये कुछ ज़्यादा ही सेलेक्ट हो गया, कुछ ज़्यादा ही सेलेक्ट हो गया। देन छोड़ो इसको, हटाओ इसको, हटाओ, रहने दो। आप नंबर लाइन क्या करना ना कि नंबर लाइन ड्रॉ कर लेना, और नंबर लाइन ड्रॉ करने के बाद जो है ना फिर आप देख लेना। चलो अब आ जाएगा, अब आई थिंक आ जाएगा। इसको लाने में थोड़ा सा टाइम तो ज़रूर लगेगा, बट ये आ ज़रूर जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, अब ये जो आ रहा है आप इसको ध्यान से देखेंगे और इसमें चेक करेंगे कि हम सही बना चुके हैं या नहीं सही बनाया। यहाँ पे सेवन सबसे लास्ट में है बेटा, यहाँ पे सेवन देख लो, एग्जैक्टली यहाँ पे दिखेगा तुमको सेवन, ये सेवन सबसे लास्ट में, सेवन से पहले फोर है, बहुत बढ़िया, फोर से पहले जीरो है यहाँ पे, फोर से पहले जीरो से पहले माइनस फोर है, माइनस फोर, उसके पहले माइनस फाइव है। एग्जैक्टली तुम सही जा रहे हो, असेंडिंग ऑर्डर तुमने क्या किया है, बहुत सही लिखा है। तो चलो आज की लेक्चर यहीं तक रखते हैं। तुम्हें हमारा पढ़ाया हुआ अगर समझ में आ रहा है देन हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आई अंडरस्टैंड सर, और मैं तुम्हें उससे जो भी कमेंट करोगे, अगर कोई भी डाउट की क्यूरी होगी वो हम कोशिश करेंगे कि उसका रिप्लाई करें, और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करो, और नए हो इस चैनल पे तो ज़रूर सब्सक्राइब करो। चलो ठीक है, फिर मिलते हैं Next Lecture में। Okay bye, good night.